सफेद रोली के बारे में बताएंगे यह बीज के साथ आती है कि जैसे ही फसल की बुबाई लेट सीजन में करते हैं तो यह बीमारी पोदे की प्रार्मिक अबस्ता से शुरू होती है और पत्ती पर और साथ में फिर इस्टेग हेड़ जिसको हम तना कहते हैं या फलिया बनती है उस तक पहुंचती है इसकी रोगताम के लिए मुख्य बात है सबसे पहले किसान अगेती वहाई करें जो के दस से 25 अक्टूर के बीच में हो जानी चाहिए साथी साथ मेटालेक्जल एप्रॉन 35 HD से 6 ग्राम प्रत्य किलोग्राम बी जेड जो के मेटालेक्जल और मेंगोजेव का मिस्टन होता है सेवन्टी फाइव डबलूपी फपूदि नासक के दसमरत दो पांच प्रत्सत गोल का छिड़काव करें दूसरा छिड़काव तीस दिन बाद करें एक मतपूर बात है कि अनुकूर जयवा कारक होते हैं जैसे कि 75 प्रत्सत से अधिक मौसम में नमी 5-12 degree centigrade तापमान वह बदली युक्त या कोहरे का प्रभाव जैसे के 2-6 घंटे तक सूरज का दिखाई देना इस तरह की दसाएं अगर 8-10 दिन लगाता रहती हैं तो यह रोग उग रूप धारन कर लेता है दूसरा है तना गलन रोग इ पीचले हिस्से पर जमीन से थोड़ा उठा हुआ भाग इस रोग से ग्रसित हो जाता है और यह रोग तने पर तैनियों पर पत्ती पर फली पर भी देखा जा सकता है इस रोग से बचाव के लिए इसके लिए हम बेनोमायल या बावश्टीन दसमलत दो पांच प्रसत के साब से चिड़काव कर सकते हैं कि जब फसल में 25 से 30 प्रसत फूल आ जाएं उस समय किसान भाई यह चिड़काव कर सकते हैं तीसरा है अल्टनीरिया ब्लाइट पत्ती जुल्चारोम इसके लच्षण पत्तियों पर छोट.- करें